Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एजुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ class 12 की जो आपकी इलेक्टिव बुक है which is kaleidoscope, उसका ड्रामा नंबर 1 chandalika. और आज इस ड्रामा के कवर करने वाली हूँ मैं एमसीक्यूज यानी कि multiple choice questions. So let's begin with our first question. Who is the writer of the play Chandalika? जो हमारा प्ले है जिसका नाम है chandalika, इसके राइटर या ऑथर, लेखक कौन है? आपके सामने 4 ऑप्शंस गिवन रहेंगे, ए बी सी डी। जो ऑप्शन आपको लगता है राइट है या जो ऑप्शन आपको लगता है क्लोज टू राइट है, उसको आपको करना है एक टिक मार्क। ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शन है James Joyce, B Girish Karnad, C Rabindranath Tagore या डी शेक्सपियर। इससे पहले मैं आंसर बताऊं, मैं आपको बता दूं कि मैंने इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन 4 पार्ट्स में दिया हुआ है। क्वेश्चन एंड आंसर्स का एक सेपरेट वीडियो दिया हुआ है, समरी का एक सेपरेट वीडियो दिया हुआ है। और अगर गलती से आपने वो सारे वीडियोस एक बार भी देखे हो या अपनी बुक खोल के देखी होगी, सो विद इन अ सेकेंड आप मेरे इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। That is option number C, Rabindranath Tagore. यही वो महान लेखक, वो राइटर हैं जिन्होंने ये प्ले chandalika लिखा है। So option number C is the right option to this question. Next, who is Chandalika in the play titled Chandalika? ये जो प्ले है जिसका टाइटल है chandalika, इस प्ले में आखिर chandalika है कौन, किसके बारे में बात हो रही है कि हाँ भाई ये chandalika है? तो ऑप्शंस है ए मदर, क्या जो मदर बताई गई है क्या वो chandalika है? बी क्या प्रकृति है? सी प्रकृति सिस्टर, क्या प्रकृति की कोई बहन है? या D not mention in the play, play में मेंशन ही नहीं किया गया है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि प्ले में मेंशन नहीं किया गया, बिल्कुल क्लियरली बताया गया है कि खुद प्रकृति जो कि मेन हीरोइन है वही है chandalika, यानी वो चांडाल जाति से बिलोंग करती है जो कि एक लो कास्ट, लोअर कास्ट की एक जाति होती है। तो अ गर्ल बिलोंगिंग टू चांडाल जाति इज नोन एज chandalika. प्रकृति की मदर chandalika नहीं है। chandalika किसके बारे में बात करी गई है यहाँ पे? प्रकृति के बारे में, और प्रकृति की कोई सिस्टर है ही नहीं, उसके बारे में कुछ प्ले में मेंशन नहीं है। So option number B is the right option for this question. Okay, next question, question number 3, what does the word Chandalika mean? ये जो वर्ड है chandalika, आखिर इसका मतलब है क्या? सो ऑप्शंस हैं ए एन अनटचेबल फीमेल, एक ऐसी फीमेल जो अनटचेबल है यानी जिसको आप छू नहीं सकते क्योंकि वो लो कास्ट की बिलोंग करती है। फर्स्ट ऑप्शन में ही हमें हमारा आंसर मिल गया, लेकिन फिर भी हम सारे ऑप्शंस देख लेते हैं। एन अनटचेबल मेल, एक अनटचेबल आदमी, अगर आदमी होता तो उसको हम चांडाल कहते, chandalika नहीं कहते, तो ये ऑप्शन नहीं है। एन अनटचेबल ऑब्जेक्ट, एक ऐसा ऑब्जेक्ट है, एक ऐसे सामान जिसको छू नहीं सकते, तो यहाँ सामान की बात नहीं हो रही, यहाँ इंसान की बात हो रही है। D an un an objectionable act, कोई ऐसा एक्ट, कोई ऐसा काम जो ऑब्जेक्शनेबल है, जिसके ऊपर ऑब्जेक्शन उठाया गया है कि भाई ये गलत है, तो ये किसी एक्ट के बारे में नहीं बात हो रही है, इंसान के बारे में बात हो रही है, which is a female. So option number A is the right option to this question.
Next, who drew the water with which Janaki bathed in the forest exile? Anand नाम का मॉन्क जब कुएं के पास में पानी मांगने आया chandalika यानी प्रकृति से, तो उसने उसको बताया कि मैं लो कास्ट की बिलोंग करती हूँ, तुम मुझसे पानी नहीं ले सकते। लेकिन उसने कहा नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, अपर क्लास लोअर कास्ट कुछ नहीं होता, हम सब इंसान हैं, हम सब इक्वल हैं। तो फिर उसने बताया कि जो जानकी थी यानी जो रामायण में माता सीता थी, जब वो अपने फॉरेस्ट एग्जाइल पर गई थी, यानी जब वो अपने आ, उनको मतलब आ, वनवास के लिए भेज दिया गया था भगवान राम के साथ, तो उनका पानी कौन सींच कर कौन लाता था ना, जब उनको नहाना रहता था तो उनके लिए नहाने का पानी कौन लाता था? तो ऑप्शंस हैं लॉर्ड राम, क्या भगवान राम लाते थे? भाई वो तो उनके पति हैं, वो क्यों लाएंगे, वो अपने पति से काम थोड़ी करवाएंगी। लॉर्ड लक्ष्मण, क्या लक्ष्मण से? भाई वो तो उनके देवर थे, वो अपने देवर से क्यों काम कराएंगी, वो तो उसके लिए माँ समान थी। सी रावण, भाई रावण से क्यों करवाएंगी, रावण तो उनका अपहरण करके उनको उठाकर ज़बरदस्ती ले गया था, उसके पास तो वो कभी नहीं रहना चाहती थी। ये ऑप्शन नंबर डी चंडाल नेम्ड गुहक। तो चांडाल यानी लोअर कास्ट जाति का एक आदमी जिसका नाम था गुहक, यही वो आदमी था जो कुएं से पानी सींच कर लाता था और उसी से माता जानकी यानी माता जो सीता है रामायण में वो नहाया करती थी। तो यही बात जो है वो आनंद बताता है किसको, प्रकृति को, और पानी एक्सेप्ट करता है उससे। So option number D is the right option to this question. Next, what does Prakriti insist her mother to do? Prakriti अपनी मॉम को किस चीज के लिए इंसिस्ट करती है यानी रिक्वेस्ट करती है कि माँ प्लीज ये काम कर दो। एक्चुअली प्रकृति को प्यार हो जाता है कहीं ना कहीं आनंद से, क्यों? क्योंकि वो उसने बचपन से ही बहुत बुरा भला सहा है लोगों से। क्यों? क्योंकि वो एक लो कास्ट की बिलोंग करती थी, मतलब ठेले वाला उसको अपना सामान तक नहीं बेचता था, सब उससे दूर भागते थे। लेकिन अपर कास्ट का मॉन्क यानी आनंद, एक साधु संत, उसने पानी एक्सेप्ट करा उसके कुएं से, तो ये चीज़ उसकी लाइफ को बिल्कुल बदल के चली गई, कहीं ना कहीं उसे उससे प्यार हो गया। अब वो शादी करना चाहती थी उससे, लेकिन वो ऑब्वियसली साधु है, वो शादी थोड़ी करेगा, वो दुनिया को तो त्याग कर चुका है, भगवान बुद्ध के रास्ते पर है वो। तो उसने मॉम से उसने क्या इंसिस्ट किया कि माँ तुम ये चीज़ कर दो तो आनंद मेरे पास आ जाएगा। Options, to buy her a new dress, क्या एक नई ड्रेस खरीदने के लिए बोला उसने अपनी मॉम को? No. To continue her education, क्या ये बोला कि माँ मेरी पढ़ाई लिखाई को कंटिन्यू करो? तो पढ़ाई लिखाई की तो कोई बात करी ही नहीं गई है प्ले में। C, to cast a spell on the monk, उसने अपनी मॉम को बोला कि मॉम एक स्पेल यानी जो तुम्हें पौराणिक, जो पुराने ज़माने का जो तुम्हें जादू, जो मैजिक आता है, तुम वो इस मॉन्क यानी साधु पर लगाओ ताकि वो तुम्हारे काले जादू के चंगुल में फंसकर मेरे से, मेरे पास आके मुझसे शादी कर ले, क्योंकि यही एक तरीका है उसको अपने अंडर में लाने का। तो यस, यही चीज़ की उसने उसको रिक्वेस्ट करी थी। D, to leave the village, गांव छोड़ने के लिए बोल रही थी कि Shravasti village? No. Option number C is the right option to this question.
Next, what who was attracted to Anand? Anand जो कि मॉन्क, जो कि एक साधु थे, उससे कौन अट्रैक्ट हो गया था, यानी उससे कौन आकर्षित हो गया था? तो ऑप्शन है ए प्रकृति, क्या प्रकृति उससे आकर्षित हो गई थी, अट्रैक्टेड हो गई थी और प्यार करने लगी थी? यस। प्रकृति की मॉम नहीं, प्रकृति की मॉम नहीं। सुकृति, सुकृति नाम का कोई भी कैरेक्टर प्ले में मेंशन ही नहीं है, सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए आपको बताया गया है। आकृति, तो आकृति नाम का भी कोई कैरेक्टर नहीं है। So option number A Prakriti is the right option to this question. Next, what were the words spoken by Anand to Prakriti? वो कौन से ऐसे शब्द थे जो आनंद द्वारा बोले गए थे प्रकृति को और उन्हीं शब्दों पे मानो जैसे वो मोहित हो गई? ऑप्शंस हैं ए गिव मी फूड, क्या उसने बोला था मुझे खाना दो? नहीं। बी गिव मी वाटर, क्या मुझे पानी दो? तो यस, उसने उससे बोला था गिव मी वाटर। वो कुएं पर अपना मटका, अपना पिक्चर, अपना पॉट भरने आई थी और वहीं पर वो थक हार के प्यासा था इसलिए पानी मांगने आया था और एक लोअर कास्ट की जाति से उसने पानी एक्सेप्ट किया। तो yes, these were the words और इसी पे वो मोहित हो गई थी, अट्रैक्ट होने लगी थी उससे। क्या उसने कहा था गिव मी मनी, पैसे दे दो? नहीं। गिव मी क्लोथ्स, क्या मुझे कुछ कपड़े दे दो? नहीं। So option number B is the right option to this question. Next, according to Prakriti, Anand has given dash to Prakriti. Prakriti के मुताबिक आनंद ने प्रकृति को क्या दिया है? ऑप्शंस हैं ए अ न्यू ड्रेस, क्या उसने कोई नई ड्रेस, कोई नया तोहफा दिया है क्या? बिल्कुल भी नहीं। वो एक भिक्षु है, एक मॉन्क है, वो लोगों से भीख मांगता है ना कि लोगों को देता है। देने के लिए उसके पास सिर्फ अच्छे विचार और ज्ञान है। बी फ्यू कॉइन्स, क्या कुछ सिक्के, कुछ कॉइन, कुछ पैसे? नहीं। सी अ न्यू बर्थ, एक नया जन्म। तो यस, जब प्रकृति से आनंद ने पानी लिया, यानी एक लोअर कास्ट की लड़की से एक अपर कास्ट के साधु ने पानी एक्सेप्ट किया, तो समझो प्रकृति को एक नया बर्थ, एक नया जीवन मिल गया, क्योंकि उसने प्रकृति को बात समझाई कि देखो बेटा, मतलब बेटा नहीं ऑब्वियसली, कि देखो हम सब इक्वल हैं, हम ह्यूमंस हैं और हम लोगों को, हम लोग एक दूसरे से कोई अलग नहीं है। तो बस ये बातें जो आनंद की थी, इस इन बातों ने प्रकृति को एक नया जीवन, एक नई आइडेंटिटी जैसे मानो दे दी थी। So option number C is the right option. D nothing, उसने कुछ नहीं दिया, कुछ नहीं दिया था वो तो ठीक है, लेकिन ये एक नया बर्थ दिया था according to Prakriti. So option number C is the right option to this question. Next, for the gift of new life given by Anand to Prakriti, what does Prakriti want to give him in return? ये जो नई लाइफ, नई जिंदगी, नया बर्थ, नई सोच जो आनंद ने प्रकृति को अपनी बातों के द्वारा दिया था, इसके बदले में प्रकृति आनंद को गिफ्ट में रिटर्न में, बदले में क्या देना चाहती थी? Options A, she wants to surrender herself. वो चाहती थी कि इस इंसान ने मेरी ज़िंदगी बदल दी, तो मेरे पास जो सबसे बेस्ट चीज़ होगी वो मैं इसको दूंगी, और सबसे बेस्ट चीज़ जो मेरे पास अवेलेबल है वो है मैं खुद, यानी मैं अपना आत्मसमर्पण कर दूंगी, मैं सरेंडर कर दूंगी उसके सामने खुद को और उससे शादी कर लूँगी। तो वो खुद को सौंपना चाहती थी उसको। तो यस, फर्स्ट ऑप्शन में ही हमारा आंसर मिल गया है, लेकिन फिर भी दूसरे ऑप्शन देखते हैं। She wants to give him some money, कुछ पैसे देना चाहती थी कि उसको? नहीं, वो तो खुद को ही उसको सौंपना चाहती थी। She wants to give him a beautiful present, कोई बहुत सुंदर सा तोहफा देना चाहती थी, गिफ्ट? नहीं। या D none of the above, ऊपर से दिया गया कोई भी ऑप्शन नहीं। तो ये तो हो नहीं सकता क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया which is option number A. Next, aren't you afraid of bringing a curse upon yourself? Who said these lines to whom? ये जो लाइन है ये आपके प्ले की ही लाइन है। इस लाइन का मतलब है क्या तुम्हें कोई डर नहीं लगता कि इतना बुरा काम करते हुए तुम्हें, तुम्हारे ऊपर कर्स आएगा, यानी भगवान तुम्हें पाप देंगे, तुम्हारा जीवन नष्ट मानो कर देंगे। तो ये लाइन किसने किससे कही? Who said these lines to whom? किसने किससे कही? ऑप्शंस ए प्रकृति टू मदर, क्या प्रकृति ने ये बात अपनी माँ से कही थी? नहीं, बल्कि प्रकृति तो कह रही थी नहीं तुम तो जादू करो, गलत है जादू करना, पर फिर भी माँ तुम करो। तो प्रकृति ने, प्रकृति ने नहीं कहा। आनंद टू प्रकृति, आनंद ने तो प्रकृति, प्रकृति से सिर्फ ये कहा था गिव मी वाटर और कुछ अच्छी बातें सिखाई थी, ये सब नहीं कहा था। मदर टू आनंद, क्या ये बात माँ ने आनंद से कही थी? माँ ने तो आनंद को आज तक देखा भी नहीं था और ना आज तक उससे कोई बात हुई थी। मदर टू प्रकृति, तो यस ये बात माँ ने अपनी बेटी प्रकृति को कहा कि बेटा तुम ये काम गलत कर रही हो, जादू करना एक मॉन्क एक साधु के ऊपर जादू करना एक पाप है, और क्या तुम्हें डर नहीं लगता कि ये गलत काम करेंगे तो हमारे ऊपर कर्स आएगा, यानी भगवान हमें श्राप देंगे। फिर भी प्रकृति को डर नहीं लगता, वो कहती नहीं नहीं कुछ नहीं होगा, डरो मत, तुम तो अपना जादू कंटिन्यू करो माँ। So option number D, Prakriti, mother to Prakriti is the right option to this question. Next, which month is mentioned in the second act of the play? ये जो आपका प्ले पूरा जो आपका ड्रामा है ये टू एक्ट्स में डिवाइडेड है। इसमें जो सेकंड एक्ट है उसमें किस मंथ, किस महीने के बारे में मेंशन किया गया है? सो ऑप्शन देखते हैं। ए सावन, क्या सावन मंथ के बारे में मेंशन किया है? नहीं, सावन मंथ के बारे में तो एक्ट वन में मेंशन किया है, यहाँ एक्ट सेकंड एक्ट की बात हो रही है। बी असद, यस सेकंड एक्ट में असद मंथ की बात हो रही है। ये वो मंथ होता है जो चार महीने का होता है, बेसिकली चार महीने के ड्यूरेशन का ये मंथ होता है। इसमें बोला जाता है कि वो टाइम होता है जब बुद्धिस्ट मॉन्क यानी जो बौद्ध भिक्षु होते हैं, जो साधु संत होते हैं, वो चार महीने के लिए बहुत कड़ी तपस्या करते हैं, फास्टिंग करते हैं, उपवास करते हैं और फिर भगवान के ही बारे में याद करते हैं। तो यस, असद मंथ की बात हो रही है। रमज़ान मंथ की बात हो रही है? नहीं, ये तो मुस्लिम्स का स्पिरिचुअल मंथ होता है। ये पोम जो है, ये जो ड्रामा, ये जो प्ले है, ये बुद्धिस्ट टेल यानी बौद्ध धर्म की कहानी के ऊपर बेस्ड है, ना कि मुस्लिम के ऊपर। तो रमज़ान भी नहीं है। D none of the above ये भी नहीं हो सकता क्योंकि हमें हमारा ऑप्शन मिल गया है which is option number B Asad. Next, what is the meaning of the term altar? आपके चैप्टर में ये जो आपका जो प्ले है इसमें ऑल्टर वर्ड आया है कई बार, इसका मतलब क्या है? तो ऑप्शंस हैं A, a raised place on which sacrifices are offered, एक ऐसी उठा हुआ स्थान जहाँ पर साधु संत बैठकर तपस्या करते हैं। समथिंग ऐसा कुछ पीपल का पेड़ होता है, उसके नीचे क्या होता है, ऐसा एक प्लेटफॉर्म बना रहता है बैठने के लिए। यहाँ पे जो खुद जो साधु संत होते हैं वो बैठते हैं और ज़मीन पे बैठे हुए अपने शिष्यों को ज्ञान की बातें सिखाते हैं। तो ये जो प्लेटफॉर्म है, जगह जो बैठने की है, इसको हम कहते हैं ऑल्टर। ओके, यहीं पे भगवान बुद्ध बैठकर अपने शिष्यों को क्या करते थे, प्रीचिंग करते थे, यानी कि प्रवचन सुनाते थे। तो yes, option number A is the right option. फिर भी हम दूसरे ऑप्शन देखते हैं। टू चेंज समथिंग, किसी चीज़ में बदलाव लाना, तो वो ऑल्टर होता है, A L T E R, लेकिन स्पेलिंग में क्या है यहाँ पर, A L T A R, तो ऑल्टर का मीनिंग ये होता है। Okay, to cut and change something, किसी चीज़ को काट कर उसमें कुछ बदलाव करना, तो वो तो दर्जी करते हैं, ऑल्ट्रेशन करते हैं, ऑल्टर करते हैं, वो भी अलग होता है, स्पेलिंग उसकी अलग होती है। टू फाइट विद समवन, किसी से ऑल्टर करना, किसी से लड़ाई करना, क्या उसकी बात हो रही है यहाँ पर? नहीं। So option number A is the right position option here according to your play. Next, what kind of paraphernalia were arranged by Prakriti? Paraphernalia का मतलब क्या होता है? किसी भी काम को करने के लिए जो चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है, उन सारी चीज़ों को, थिंग्स को हम पैराफर्नेलिया कहते हैं। तो प्रकृति ने जादू करने के लिए उसकी मॉम ने उसको कौन कौन से पैराफर्नेलिया अरेंज करने के लिए बोले थे और उसने क्या क्या अरेंज किए थे? ऑप्शंस देखते हैं। Vermilion and seven jewels, vermilion यानी सिंदूर और सा, सात प्रकार के जेवरात, तो यस ये एक ऑप्शन है। Flags of yellow cloth and lamps, पीले रंग के कपड़े की झंडियाँ, यस ये भी उसने अरेंज की थी, और लैम्प्स यानी दिए, ये भी उसने अरेंज किया था। Sandal paste and garlands, sandal paste यानी कि चंदन का paste, cream sort of, and garlands मतलब मालाएं। <coughs> सब कुछ अरेंज किया, that means option number D, all of the above is the right option to this question.
Next question, what happened when Prakriti told her mother to revoke the magic spells? Finally Prakriti ने अपनी मॉम को इंसिस्ट किया कि माँ जादू करो और आनंद को यहाँ पर लेकर आओ ज़बरदस्ती। आनंद आ भी गया उनके घर के दरवाजे के बाहर, लेकिन जब प्रकृति ने वो मिरर देखा जो उसको उसकी मॉम ने दिया था कि कैसा दिख रहा है इसमें आनंद, तो उसमें उसने देखा कि आनंद पूरी तरीके से ट्रांसफॉर्म हो चुका है, बदल चुका है। अब उसमें वो पॉजिटिविटी, वो इनलाइटमेंट, वो रेडियंस नहीं रहा, वो अब एक बहुत विकेड, एक ख़राब व्यक्ति बन चुका है, एक ईवल इंसान में कन्वर्ट हो गया है। उसी वक्त प्रकृति अपने मॉम से कहती है कि मॉम, मदर, आप अपना जो ये जादू है वो रिवोक कर दो, यानी कि वापस ले लो, कैंसिल कर दो। लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। लेकिन जब उसने अपनी मॉम से ऐसा कहा तो क्या हुआ? Options A, the spells were revoked successfully, जो स्पेल्स यानी जो जादू था वो सक्सेसफुली कैंसिल हो गया था, नहीं हुआ था। B, the spells were revoked with difficulty, revoke तो हुआ बट बहुत मुश्किल, डिफिकल्टी से हुआ, ऐसा भी नहीं हुआ था। Her mother died in the process, क्योंकि उन लोगों ने पाप किया था एक साधु, एक मॉन्क के ऊपर ब्लैक मैजिक करके, तो भगवान बुद्ध ने उनको सज़ा दी और जब जादू कैंसिल करने की बारी आई तो उसकी मॉम की डेथ हो गई इस पूरी प्रोसेस में। तो yes, option C is the right option. D, nothing happened, कुछ भी नहीं हुआ, तो ऐसा तो नहीं था भाई उसकी मॉम की डेथ हो गई थी। Option number C is the right option to this question. Next, the play Chandalini emphasizes that the value of a human being resides in Chandalini नहीं Chandalika. Okay, the play Chandalika emphasizes that the value of a human being resides in. ये जो chandalika प्ले है ये क्या एम्फसाइज कर रहा है, किस चीज़ पर जोर दे रहा है कि एक इंसान, एक ह्यूमन बीइंग की जो वैल्यू होती है वो किस चीज़ में रिसाइड करती है, यानी किस चीज़ में बसती है। तो ऑप्शंस है A, a rich man's heart, एक पैसे वाले अमीर व्यक्ति के आदमी के दिल में क्या अच्छी वैल्यूज़ बसती हैं? नहीं, ज़रूरी नहीं कि अगर आप अमीर हो, आप बहुत बड़े व्यक्ति हो तो आपके अंदर अच्छी वैल्यूज़ भी हों। B, caste, creed and religion, अगर आप अच्छी कास्ट, अच्छे रिलीजन, अपर कास्ट के हो, अच्छी आपका कम्युनिटी से बिलोंग करते हो तो यानी आपके अंदर वैल्यूज़ हैं, ऐसा कुछ नहीं है। ब्राह्मण हो अगर आप, डजेंट मैटर, या कोई भी X Y Z top class के क्यों ना हो, ज़रूरी नहीं कि आपके अंदर गुड वैल्यूज़ हैं। C, own's deeds, one's deed, यानी डीड्स यानी एक्शंस, जो भी आप कर्म, जो भी आप काम करते हो, डजेंट मैटर आप अपर कास्ट के हो कि लोअर कास्ट के हो, लेकिन अगर आपके एक्शंस, आपके डीड्स, आपके कर्म अच्छे हैं, किसी का दिल नहीं दुखा रहे, किसी का नुकसान नहीं पहुंचा रहे, तो आपके अंदर वैल्यूज़ हैं एक ह्यूमन बीइंग की, यानी एक इंसान की वैल्यूज़ हैं, आप में ह्यूमैनिटी है, आप में इंसानियत है मानो। तो yes, option C is the right option. Friendship, यानी आप अगर अच्छी फ्रेंडशिप्स मेंटेन कर रहे हो तो यानी आपके अंदर अच्छी वैल्यूज़ हैं, ज़रूरी नहीं, बहुत सारे फ्रेंड्स मतलब के लिए भी लोग बनाते हैं, अपने फ़ायदे अपने बेनिफिट के लिए बनाते हैं, बहुत सारी फ्रेंडशिप लोग इसलिए भी करते हैं। So option number D right option नहीं है, which means option number C is the right option to this question.
So children, here we come to the end of the session. I hope आपको सारे MCQs अच्छे से समझ में आ गए होंगे। Do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक के लिए bye bye and take care.